How to fix iOS 18 public beta not showing. Alright guys, तो काफ़ी यूज़र्स की डिमांड है कि हमारे आईफोन में Public Beta या फिर कहने की डेवलपर बीटा कोई भी iOS 18 शो नहीं कर रहा है, तो कैसे होगा, प्लस कैसे आप सक्सेसफुली इंस्टॉल कर सकते हैं iOS 18 की Public Beta को। जैसा कि आपको पता है यहाँ पे करंटली डेवलपर update तो चल ही रहा है, बट यहाँ पे हम बात करेंगे जो लोग यहाँ पे Public Beta, जिन लोगों के आईफोन में डेवलपर बीटा शो नहीं कर रहा था या फिर कहने कि अभी भी उनके Public Beta भी शो नहीं कर रहा है आईफोन्स में, तो कैसे करेगा, राइट। तो देखो, सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर देता हूँ दोस्तों, जो आपका डेवलपर update है यही जो है कन्वर्ट हो जाएगा into the public update. Yes guys, मैं आपको बता देता हूँ, जो ये डेवलपर बीटा यही Public Beta बन जाएगा जब ये रोल आउट होगा। तो जिनके फ़ोन में शो नहीं कर रहा है तो कोई बात नहीं, क्योंकि ये कन्वर्ट हो चुका होगा ऑलरेडी, ठीक है। तो अभी आपको कैसे करना है इसको update, देखो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, जिस दिन ये रोल आउट होगा उसी दिन ये जो है कन्वर्ट हो जाएगा इनटू द Public Beta. तो देखो फिलहाल आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पे जो डेवलपर update है ये डेवलपर्स के लिए आया था। अब उसके बाद दोस्तों यहाँ पे Public Beta आएगा और ये जो है दोनों ही सेम होंगे, बिल्ड नंबर सेम होंगे, ठीक है। तो अगर आप बाय मिस्टेक कर चुके थे डेवलपर update को तो यही आपका जो है Public Beta हो जाएगा। अब नेक्स्ट टाइम से इसको ऑफ कर देना, फिर आपको ये आगे देखने को नहीं मिलेगा, फिर आपको स्टेबल update डायरेक्ट देखने को मिलेगा। तो अभी आपको क्या करना है, सबसे पहले पहला मेथड आप ट्राई कर लो, जाना है आपको beta dot apple dot com की वेबसाइट पे एंड वहाँ पे आपको एप्पल की वेबसाइट है और इस तरीके से सर्च कर देना। ये पहला मेथड है, इसके आगे आपको बताऊंगा कैसे आप इसको इंस्टॉल करेंगे, राइट। तो अगर आपको ये शो नहीं करा तो कैसे प्रॉब्लम ठीक होगी। तो अभी आपको यहाँ पे अपनी एप्पल आईडी साइन इन कर देनी है, आपको जाना है इस तरीके से और क्लिक करने के बाद यहाँ पे एप्पल आईडी दे दें और इसके बाद दोस्तों यहाँ पे इस तरीके से साइन इन दिखाएगा, ठीक है। देन आपको यहाँ पे इस तरीके से इंफॉर्मेशन देखने को मिल जाएगी। अभी आपको क्या करना है, स्क्रॉल डाउन करते हुए थोड़ा सा नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपको एक इनरोल का बटन देखने को मिलेगा, iOS 18 देखने को मिल रहा है, राइट। तो यहाँ पे आपको एक इनरोल योर डिवाइस ऑप्शन आ रहा है, क्लिक कर दें। इसके बाद थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे, एक ऑप्शन मिलेगी ओपन बीटा update. जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे ये आपको रीडायरेक्ट करेगा आपके आईफोन की सेटिंग्स पे एंड यहाँ पे आपको Public Beta शो कर देगा। ये तो रहा पहला मेथड। अगर आपको ये मेथड अप्लाई करने के बाद Public Beta शो नहीं करता है तो कैसे आप इसको सक्सेसफुली इंस्टॉल कर सकते हैं, मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। ये update आपको 14 से 15 जुलाई के बीच मिल जाएगा। 4 से 5 दिन बाद ये update रोल आउट हो जाएगा एप्पल की तरफ से, ठीक है। और ये दोनों ही update का बिल्ड नंबर सेम होगा। तो अगर आपने ऑलरेडी बीटा update कर लिया था डेवलपर तो यही आपका Public Beta हो जाएगा। बाय द वे अगर आपको शो नहीं करा है तो कैसे करेगा, आप इस वीडियो में जो मैंने आपको आगे प्रोसेस बताया इसको अप्लाई कर लो, आपको ये शो कर देगा आपके आईफोन्स पे। Alright guys, iOS 18 public beta को इंस्टॉल करने के लिए आज हम यहाँ पे यूज़ करेंगे Tenorshare की तरफ से आने वाला ReiBoot number 1 free iOS system repair and recovery software. इसका लिंक आपको comment box and description box में मिल जाएगा। इस सॉफ्टवेयर की मदद से आप मल्टीपल टास्किंग कर सकते हैं। आप अपने आईफोन को upgrade, downgrade, even you can fix 150 plus iPhone related problems, right. तो इसका लिंक आपको मिल जाएगा एंड ये जो है software iPhone not turning on, iPhone green screen problem, these are problem you can fix with the helping of this single software. Click on the free download and इस सॉफ्टवेयर को आप डाउनलोड करें एंड इसी की मदद से हम अपने आईफोन को अपग्रेड करेंगे, तो जैसे आप इसको डाउनलोड कर लेते हैं उसके बाद लॉन्च करेंगे अपनी लैपटॉप एंड कंप्यूटर के ऊपर। एंड ऑलराइट गाइस, तो इस तरीके से इसका इंटरफेस होने वाला है। इसको आप स्टार्ट के बटन पे क्लिक करेंगे। अब आपको अपने आईफोन को कनेक्ट करना है लाइटनिंग केबल की मदद से। तो यहाँ पे हम अपने आईफोन को कनेक्ट कर देते हैं। कनेक्ट करने के बाद दोस्तों आप सभी चेकआउट कर पाएंगे। इस तरीके से यहाँ पे आपको काफ़ी सारी ऑप्शंस मिल जाती हैं। यहाँ से आप अपने आईफोन में किसी भी टाइप की प्रॉब्लम चल रही है, लाइक आईफोन टर्न ऑन नहीं हो रहा है, Apple logo पे स्टक हो गया है, तो यहाँ से स्टैंडर्ड रिपेयर पे क्लिक कर सकते हैं। बट यहाँ पे हम जाएंगे डाउनग्रेड एंड अपग्रेड ऑप्शन पे। तो जैसे आप क्लिक करेंगे वहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगी अपग्रेड एंड डाउनग्रेड। तो जहाँ पे आप जाकर अपने आईफोन को डायरेक्टली डाउनग्रेड भी कर सकते हैं ना अपग्रेड भी कर सकते हैं। But please guys, firstly you have to make sure backup your iPhone. Yes guys, आप अपने आईफोन का बैकअप जरूर लें। तो इसके लिए भी आप टेनोशेयर की तरफ से आने वाला आई केयर फ़ोन सॉफ्टवेयर इस्तेमाल कर सकते हैं। इसकी मदद से आप अपने आईफोन का किसी भी टाइप का डेटा रीस्टोर एंड बैकअप ले सकते हैं। बेसिकली यहाँ पे आप देखते हैं photos, videos, include WhatsApp data, everything you can backup and again restore. Yes, तो यहाँ पे आप किसी भी टाइप का डेटा बैकअप ले सकते हैं। सेलेक्ट करने के बाद आप क्लिक करेंगे बैकअप, उसके बाद हो जाएगा बैकअप। ऑलराइट, तो अब यहाँ पे हम अपग्रेड करेंगे अपने आईफोन को। Click on this iOS upgrade and downgrade, click on the upgrade and अब जो है आपको यहाँ पे आपको शो करेगा आपके आईफोन का फर्मवेयर। तो देखते हैं यहाँ पे जो है बीटा update शो कर रहा है, iOS 18 beta update. तो उसके बाद हम सेलेक्ट करेंगे, डाउनलोड करेंगे, click on the download button and ये जो है फर्मवेयर डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा आपके लैपटॉप में। जैसे ही डाउनलोड हो जाता है आपको यहाँ पे आएगा इनिशिएट अपग्रेड। यस, इनिशिएट करना है आपको। तो जैसे आप इनिशिएट करेंगे ये जो है फाइव टू टेन मिनट लेगा, उसके बाद ये प्रोसेस चालू हो जाएगा। इस प्रोसेस के दौरान अपने आईफोन को कनेक्ट रखना है लाइटनिंग केबल की मदद से। Don't disconnect your iPhone, okay. तो जैसे ही प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है आपका आईफोन अपग्रेड हो जाएगा। आप सभी चेकआउट कर सकते हैं हमारा आईफोन जो है यहाँ पे अपग्रेड हो चुका है। अब आप इसको डिस्कनेक्ट कर दें एंड यहाँ से हम इसको अनलॉक करेंगे। उसके बाद जाएंगे आपको सेटिंग्स में शो कर देते हैं आईफोन जो है अपग्रेड हो चुका है। तो इस तरीके से चेकआउट कर सकते हैं iOS update। तो यहाँ पे दोस्तों यदि आपको iOS 18 beta update show नहीं कर रहे थे तो आप इसकी मदद से अपग्रेड कर सकते हैं, इवन डाउनग्रेड भी कर सकते हैं। और यही नहीं, आप सभी देख सकते हैं यहाँ पे अगर आप दोनों सॉफ्टवेयर को एक साथ बाय करते हैं तो आपको यहाँ पे डिस्काउंट मिलेगा। जस्ट इन 29 डॉलर्स में आप दोनों ही सॉफ्टवेयर को बाय कर सकते हैं, ReiBoot and Tenorshare iCare phone, both software you can buy in just 29 U S D dollar. Alright, तो अभी जो है आपको ऑफर चली, जाके आप चेकआउट करें और यहाँ से आप दोनों ही यूज़फुल सॉफ्टवेयर को परचेज़ कर सकते हैं, जो कि लिमिटेड टाइम ऑफर चल रहा है, जाके आप यूज़ करें। Thank you so much guys.